Ram Ram dosto, आपका स्वागत है एक बार फिर से अपने channel SD fitness Official पर। तो आज अपन बात करने वाले हैं सप्लीमेंट्स के बारे में। तो जो भी बिगनर्स भाई होते हैं, जिम जाते हैं या पहली बार उन्होंने जिम ज्वाइन करा या फर्स्ट डे जिम जा रहे हैं, थोड़े दिन जिम गए तो उनको पता नहीं होता, वो देखते हैं सामने वाले बंदे की बॉडी कैसी है तो वो सोचते हैं कि हमारी भी ऐसी बने, कैसे बनेगी, किस वजह से, कुछ भी उनके माइंड में जाता है कि यार हमें भी ऐसी बनानी है, चाहे हमें कुछ करना पड़े। तो जिम ट्रेनर के पास जाते हैं या जिम ओनर के पास जाते हैं। तो जिम ट्रेनर या जिम ओनर जो होते हैं वो उन्हें नॉर्मली स्टेरॉइड कहते हैं कि आप स्टेरॉइड लो, अगर आपको ऐसी बॉडी चाहिए तो नेचुरली आप नहीं बना पाओगे। अगर आप नेचुरली बनाते हो तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम चाहिएगा, क्योंकि बिगिनर्स है और देखते हैं कि भाई सामने वाले की बॉडी अच्छी है तो उनके पेशेंस नहीं होता, वो वेट नहीं कर सकते हैं और उन्हें जल्द ही बॉडी चाहिए होता है कि मेरी भी बस जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी मेरी बॉडी बनवा दो। उन्हें पता नहीं होता स्टेरॉइड क्या होते हैं, क्या चीज़ होती है, उन्हें कुछ नहीं पता होता। बस जो ट्रेनर ने या ओनर ने सजेस्ट किया वो उनके बिहाफ पे वो कर लेते हैं यूज। तो आज अपन बात करने वाले हैं एक ऐसे सप्लीमेंट्स के बारे में जो कि स्टेरॉइड भी नहीं है और बॉडी बिल्डिंग में सबसे ज़्यादा यूज भी होता है और तीसरा बहुत सस्ता भी होता है। जितनी अपनी जिम की फ़ीस होती है उसके जो फीस होते हैं उतने रुपए में वो हम अफोर्ड कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो ऐसा कौन सा सप्लीमेंट होगा जिससे हमारी बॉडी भी जल्दी बन जाए और वो स्टेरॉइड भी ना हो और हमारी बॉडी पे हार्मफुल इफेक्ट भी नहीं करे। इस सप्लीमेंट की जो खास बात है वो मैं बताऊंगा कि ये अपनी बॉडी के लिए सबसे अच्छा और सबसे लाभदायक सप्लीमेंट से जितने भी सप्लीमेंट होते हैं उनमें से ये एक होता है, हमारी बॉडी के लिए सबसे सेफ होता है। तो दोस्तों मैं साहिल सैनी एक सर्टिफाइड पर्सनल ट्रेनर हूँ from K eleven academy fitness and science से। तो मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। तो आज हम बात करेंगे creatine के बारे में। Creatine के मैं आपको पांच बेनिफिट्स बताऊंगा जो कि बहुत इजी होते हैं और बहुत अच्छे होते हैं, ना कि स्टेरॉइड होता है, और इसके हम नॉर्मली इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों creatine एक ऐसा सप्लीमेंट है जो सप्लीमेंट्स में तो यूज होता है, मसल बिल्डिंग में, बॉडी बिल्डिंग में भी यूज़ होता है, लेकिन इसका उपयोग दवाइयों में भी किया जाता है। बड़ी बड़ी मेडिकल कंपनियां इसका उपयोग दवाइयों में भी करते हैं। और किस चीज़ में ये यूज़ होता है? इसका यूज होता है हमारी फेफड़ों की दवाइयों में। तो creatine को हम दवाइयों के रूप में भी ले सकते हैं और अपनी मसल बिल्डिंग के भी रूप में ले सकते हैं। तो ये इसका पहला बेनिफिट हो गया। अब दूसरा बेनिफिट जो है इसका ये है कि ये बहुत सस्ता होता है और नॉर्मली आप कहीं पे भी ले सकते हैं, लेकिन मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आपको ओरिजिनल और अच्छा चाहिए तो वहाँ पे जाके आप ले सकते हैं। तीसरा काम इसका यह है कि हमारी बॉडी में वाटर होल्ड करता है। वाटर होल्ड करना मतलब जितना वाटर इनटेक हम ड्यूरिंग वर्कआउट, इंटर वर्कआउट या पूरे दिन में जितना भी वाटर लेते हैं, ये हमारी बॉडी में वाटर होल्ड करता है। उससे क्या होता है, उससे हमारी बॉडी को एनर्जी मिलती है, प्लस में हमारा मसल साइज गेन होता है। ये इसका तीसरा बेनिफिट होता है। दोस्तों इसका चौथा यूज यह भी है कि ये जो creatine है ब्लड शुगर वाले पेशेंट हुए, डायबिटीज़ वाले पेशेंट हुए, उनको भी हम यूज करवा सकते हैं। इसका रीज़न यह होता है क्योंकि ये शुगर फ्री होता है और डायबिटीज़ वाले भी इसको नॉर्मली आराम से यूज कर सकते हैं। उनके लिए बेनिफिशियल होगा, बेनिफिट करेगा, क्योंकि ये हमारी बॉडी में वाटर होल्ड करता है तो उनको एनर्जी भी मिलेगी, ना उनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होगी, ना उनको ब्लड शुगर की कोई भी प्रॉब्लम होगी। दोस्तों इसका लास्ट और सबसे अच्छा यूज यह होता है कि हम जब भी वर्कआउट करते हैं मॉर्निंग में या इवनिंग में, तो हमारे जो मसल ब्रेक होते हैं उनको हम कैसे रिपेयर करें और ज़्यादा कॉस्टली जो चीज़ होती है प्रोटीन बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाती है जो अपन अफोर्ड नहीं कर नहीं कर पाते हैं। लेकिन creatine एक ऐसा सप्लीमेंट्स है जो नॉर्मली अपन अफोर्ड कर सकते हैं, ये कहीं पर भी मिल सकता है। और सबसे बड़ी बात जो है ये हम नॉर्मल पानी में ले सकते हैं और ये साथ साथ प्रोटीन के जैसे हमारी रिकवरी में भी हेल्प करता है। तो creatine एक ऐसा प्रोडक्ट है जो ओवरऑल अगर आप प्रोटीन नहीं ले पाते हैं या अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो creatine से भी आप अपना साइज गेन कर सकते हैं, मसल मास बढ़ा सकते हैं। लेकिन उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। ये नहीं है जैसे प्रोटीन लिया तो आपका मसल मास एक महीने में बढ़ गया या दस दिन में बढ़ गया, ऐसा नहीं होगा। लेकिन creatine अगर हम कंटिन्यू लेते हैं तो इससे हमारा मसल मास भी बढ़ेगा, हमारी एनर्जी भी बढ़ेगी, पावर भी गेन होगी, प्लस में हमारा साइज भी गेन होगा। तो दोस्तों लास्ट पॉइंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो यह है कि लोग बोलते हैं कि जब हम वेट लॉस करते हैं तो हमें creatine यूज़ नहीं करना चाहिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, हम वेट लॉस में भी creatine यूज कर सकते हैं, ये इसका बेनिफिट है। लेकिन ये मैं आपको बताऊंगा नहीं कि हम कैसे यूज कर सकते हैं, इसकी डोज करके हम यूज कर सकते हैं, लेकिन डोज नहीं बताऊंगा कितनी हमें लेनी चाहिए। लेकिन वेट लॉस में भी creatine हमारी हेल्प करता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, अब मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊँगा डिटेल में कि इसकी डोजेज हमें कितनी लेनी चाहिए, कितने ग्राम का ये आता है, इसकी पैकिंग कितने की होती है, कितने मार्केट में कैसे मिलता है, जो भी चीज़ें होती है, और हमें कैसे लेना है और कितने दिन तक यूज करना है, और डोज हमें कब बढ़ानी चाहिए या नहीं बढ़ानी चाहिए। अगर बिगनर है तो कैसे स्टार्ट करनी चाहिए, और अगर आप एडवांस है भाई, आपको साल भर हो गए, दो साल हो गए या तीन साल हो गए, आप creatine पहले यूज कर चुके, तो उसकी डोज आपको कैसे बढ़ानी है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ अगली वीडियो के लिए, तब तक के लिए नमस्कार। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे भी अच्छी अच्छी वीडियो आगे आने वाली है। Thank you.